हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome to Endeavour Prep. मेरा नाम है Suraj Choudhary और इस सेशन में हम लोग जानेंगे एक ऐसा बर्निंग टॉपिक जिससे आप जो है देखेंगे पूरे देश के अंदर हाहाकार जो है मचा हुआ है। अभी लास्ट सेशन में पार्लियामेंट की, जिसको आप कहते हैं विंटर सेशन, वहाँ पर देश की पार्लियामेंट ने कुछ जो है प्रस्ताव पारित किए। उन प्रस्तावों में से एक प्रस्ताव था भारत में कानून के अंदर बदलाव लाने के लिए। अभी कौन से कानून की बात कर रहे हैं? पहले भारत के अंदर चलता था इंडियन पिनल कोड और उसके बाद में जो है इसको रिप्लेस करने के लिए लेकर के आए हैं भारतीय न्याय संहिता। सेंट्रल गवर्नमेंट का कहना है कि आईपीसी जो अंग्रेजों के टाइम पर आई थी उसका मेन मकसद था भारत के अंदर प्रशासन यानी कि शासन करने के लिए ये लाया गया था। आज के टाइम पर अगर आप भारतीय न्याय संहिता की बात करते हैं तो सरकार कहती है कि यहाँ पर जो मेन सेंटर है वो नागरिक है, यानी कि नागरिक के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोगों ने सारे कानून यहाँ पर बनाए हैं। अब इसके अंदर जो बदलाव हुआ है उसमें से एक बदलाव हुआ है हिट एंड रन मामले के अंदर, यानी कि अगर रोड पर एक्सीडेंट होता है और वहाँ पर कोई व्यक्ति भाग जाता है तो उसके अंदर कानून के तहत जो है सजा के प्रावधान के अंदर कुछ बदलाव आए हैं। अब कहानी क्या है, ये बदलाव क्यों लेकर के है, उस चीज़ को एक बार समझ लिए। और उस चीज़ को समझने से पहले कुछ भारत के अंदर आपको डेटा जरूर ध्यान से पढ़ लेना चाहिए और वो डेटा है रोड एक्सीडेंट का डेटा। केंद्र सरकार कहती है कि देखो ऐसा है, भारत के अंदर 2021 के अंदर डेढ़ लाख लोग, लगभग डेढ़ लाख लोग ऐसे हैं जो एक्सीडेंट के कारण सड़क दुर्घटना में मारे गए थे। इसमें से भी अगर आप एनसीआरबी की बात करें, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो कहता है कि 1.9% डेथ जो एक्सीडेंट में इसलिए हुई क्योंकि लोगों ने ड्रग और अल्कोहल लिया हुआ था, यानी कि जब आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो नेग्लिजिबल जो नेग्लिजेंस का फैक्टर देखने को मिलता है। अगर हम इस डेटा को थोड़ा सा और ब्रेक करें तो 2021 का जो डेटा है उसमें कहा गया है कि 90% जो डेथ हुई एक्सीडेंट में वो स्पीडिंग, ओवरटेकिंग और डेंजरस ड्राइविंग की वजह से हुई है। और अगर इंडिया को ऑल ओवर वर्ल्ड में देखें तो 20 कंट्रीज जो रोड एक्सीडेंट में सबसे ज़्यादा आगे हैं उनमें से इंडिया जो है वो नंबर वन पर आता है, ऐसा कहा जाता है। अब इस ट्रेंड को जरा थोड़ा सा और देखेंगे, रोड एक्सीडेंट कैसे हुए, कैसे डेथ होती है पर मिलियन पॉपुलेशन के हिसाब से यहाँ पर आपको ग्राफ दिया गया है। अगर इस ग्राफ में आप देखें छोटा सा डिप आपको यहाँ पर देखने को मिलता है और ये डिप क्यों है, क्योंकि ये है कोरोना काल। कोरोना काल वही काल है जब लोगों को घर में सरकार ने बंद कर दिया था, बोले अंदर रहो, लेकिन उसके बावजूद भी लोग बाहर निकले और डेथ जो है यहाँ पर कंटिन्यू है रोड एक्सीडेंट के अंदर। इसको थोड़ा सा और अगर आप देखते हैं 2021-22 के डेटा को कंपैरिजन करेंगे तो 2022 के अंदर ये कुछ स्लाइटली बढ़ता हुआ ही दिख रहा है। यहाँ पर बेसिकली क्या है, ओवर स्पीडिंग के मामले जो है वो बहुत ज़्यादा है। और ये जो रिपोर्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ ये है ministry of road transport and highways की। अब बदलाव क्या है, देखो पहले आईपीसी चलती थी, अभी भी है। आईपीसी के जो धारा 304 है वो कहती है कि भाई इसके अंदर दो साल की सजा हो गई और उसमें भी आप पता होगा आपको बेल मिल जाती थी, है ना। बहुत फेमस हाई प्रोफाइल केस आप लोगों ने YouTube पर या अन्य कहीं देखे होंगे। अब जो नया प्रावधान है वो नया प्रावधान क्या कहता है, यहाँ पर सबसे पहले आप इसकी धारा को समझिए एक सौ चार ए। एक सौ चार ए कहती है कि अगर लापरवाही या तेज वाहन चला रहे हैं उसकी वजह से किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है और चालक वहीं पर है तो ऐसे केस में उस व्यक्ति को पांच साल की सजा का प्रावधान है, पांच वर्ष की सजा उसे मिलेगी। और अगर ये ड्राइवर वहां से भाग गया, भागने के बाद में पकड़ा गया, तो फिर उसे दस साल की सजा भी हो सकती है और साथ में जो है सात लाख तक की पेनल्टी उस पर लग सकती है। कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब सजा के प्रावधान को और कड़ा किया गया है। अब जब ये नए प्रावधानों का प्रस्ताव लेकर के आए, इसको पारित कर दिया, तो देश के अंदर इसको लेकर के वाइड प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट आपको देखने को मिलता है। आप चाहे यूपी की बात कर लीजिए, बिहार है, महाराष्ट्र है, एमपी है, कई जगह पर स्थिति देखने को मिलती है। और इस हड़ताल के कारण आप देखेंगे कुछ पेट्रोल पंप ऐसे भी देखने को मिले जो बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं, मतलब वहां पर सप्लाई पहुंची नहीं। उसका कारण भी है देश के अंदर जो ट्रांसपोर्ट आप देखते हैं उस ट्रांसपोर्ट में से सिक्सटी परसेंट जो फ्रेट ट्रांसपोर्ट है, मतलब माल की जो आवाजाही होती है वो रोड के द्वारा होती है। Ministry of road and transport कहता है कि सत्तासी परसेंट जो पैसेंजर भारत के अंदर ट्रैवल करते हैं वो भी कहाँ से जाते हैं, रोड के थ्रू जाते हैं। अगर रोड ही जाम हो जाएगा तो ये जो आवागमन है ये इस पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। अब ये सिर्फ इतना नहीं है, इसके बहुत बड़े इकोनॉमिक कॉस्ट भी होती है। मतलब क्या है, मतलब अगर हम कुछ रिपोर्ट्स की माने तो वो ये कहते हैं अगर ये स्ट्राइक कंटिन्यू होती है तो एक सौ बीस करोड़ से लेकर के एक सौ तीस करोड़ तक का डेली का लॉस की वजह से देखने को मिलता है। और यहाँ पर इतना ही नहीं होगा, शहरों के अंदर जो इसेंशियल सप्लाईज हैं, जैसे कि आप ऑयल की बात कर लीजिए या फिर फूड आइटम्स की बात कर लीजिए, अगर प्रॉपर सप्लाई नहीं हुई तो सप्लाई ना होने के कारण जो है वो पूरा एक चेन डिस्टर्ब हो जाता है और जिसकी वजह से इन्फ्लेशन देखने को मिल सकता है, जिसका इम्पैक्ट एक दो दिन के अंदर मंडी के दामों के अंदर बिल्कुल देखने को मिला है। अब ये तो है इसके इम्पैक्ट, लेकिन क्वेश्चन ये है कि भाई इतना बड़ा प्रोटेस्ट जो है ड्राइवर्स और ट्रक ड्राइवर्स स्पेशली जो ट्रांसपोर्ट यूनियंस हैं वो ऐसा करने के लिए क्यों मजबूर हैं। तो उनका कहना है उसमें से कुछ, वैसे तो बहुत सारे पॉइंट हो सकते हैं, कुछ पॉइंट को मैं यहाँ पर आपके सामने रखूंगा। इनमें से एक कहा गया है कि देखो जो एक्सीडेंट होता है उस एक्सीडेंट के अंदर हमेशा जो है हैवी जो व्हीकल होगा उसी की गलती मानी जाती है, सबसे पहली बात। दूसरा कहते हैं कि भाई ये जो फाइन है थोड़ा ज़्यादा है, अगर हम ड्राइवर हैं तो हम इसको कहाँ से पे करेंगे। और तीसरा जो टर्म ऑफ सेंटेंस है वो भी कहते हैं कि ज़रूरत से ज़्यादा हो सकती है। और सबसे ज़्यादा जो मेन पॉइंट जो यहाँ पर रखा गया कि देखो अगर एक्सीडेंट होने के बाद ड्राइवर वहाँ पर रुकता भी है तो भारत के अंदर बहुत से केसों में ऐसा देखने को मिला है कि एक्सीडेंट के बाद में ड्राइवर तो रुक गया लेकिन भीड़ ने उसको पीट पीट करके मार डाला है, पीट पीट करके उसकी बुरी हालत कर दी। तो ऐसे में ड्राइवर इसलिए नहीं भागता कि उसे अपनी जिम्मेदारी से भागना, मेन कारण है वहां पर लोगों का जो बिहेवियर है। तो यहाँ पर जो एसोसिएशन है वो ये कह रही है कि भाई देखो अगर वो रुकता है तो भीड़ उसको मारेगी और अगर वो भाग जाता है तो कानून उसको मार देगा। कानून भी जो है बहुत ज़्यादा सख्त है। खैर ये मामला जो है अभी बना हुआ है, इस पर जो भी अपडेट होगा, अगर इसमें कोई भी जो है डेडलॉक को रिजॉल्व किया जाता है, सरकार इस पर क्या अपडेट लेती है। अगर ऐसा कुछ होता है तो मैं आपको तुरंत यहाँ पर अपडेट कर दूंगा। मेरा नाम है Suraj Choudhary और मैं आपको मिलता हूँ Endeavour Prep पर YouTube पर। इसके अलावा आप जो है जो पीपीटी है यानी कि जो कंटेंट है उसके लिए आप जो Telegram चैनल पर मिल सकते हैं। Telegram चैनल का हैंडल मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। Facebook, इसके साथ साथ हमारा वेबसाइट, Instagram, Twitter और LinkedIn के सभी लिंक यहाँ पर दिए गए हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। और अगर आपको ऐसा ही अपडेट चाहिए तो उसके लिए आपको यहाँ जो बेल आइकन दिया गया हुआ नीचे आपके वीडियो के लिंक के, उसको आप प्रेस कर दीजिएगा तो नेक्स्ट अपडेट आपको मिल जाएगी। चलिए तो फिर आप लोगों से मिलता हूँ मैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much, bye bye and धन्यवाद।